जब आप किसी प्रकार की दवा जैसे खरपतवार नाशक, फफूंदी नाशक व कीटनाशक का प्रयोग करते हैं तो उस पर आपको कुछ इस प्रकार का Symbol आपको देखने के लिए मिलता है। ये Symbol उस दवा की विषाक्तता को प्रदर्शित करते हैं। इससे ये पता चलता है कि ये दवा जनजीवन या पशु पक्षी के लिए कितनी ज्यादा घातक है। Aaj ki is video me हम इन्हीं सिंबल्स के बारे में व उनके विषाक्तता स्तर के बारे में जानेंगे। मैं हूं आपके साथ sanjeev shankar tiwari. स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल creative sass में। इन प्रतीकों को दवा पर दिखाने का काम साल 1971 में कीटनाशक अधिनियम के अंतर्गत अनिवार्य किया गया था। ऐसा नहीं है कि इससे पहले ये दवाएं या इससे घातक दवाएं नहीं थीं, लेकिन 1971 से पहले ऐसा जरूरी नहीं था कि ये Symbol बनाए जाएं। इन प्रतीकों को दिखाए जाने की अनिवार्यता के साथ साथ उनके ब्रांड का नाम, उनके निर्माता कंपनी का नाम व जाने अनजाने आकस्मिक रूप से इसे निगल जाने की स्थिति में उसकी विषमारक दवा यानी कि एंटीडोट के बारे में भी लिखे जाने की अनिवार्यता की गई। वैसे कंपनियों के पास हर दवा का एंटीडोट नहीं होता है, लेकिन उस पर आपको प्राथमिक उपचार लिखा हुआ मिलेगा, जिससे आप उस दवा के असर को कम कर सकते हैं। उसके बाद में डॉक्टर सलाह लेने के लिए कहा जाता है और ये सारी जानकारी उस बोतल पर नहीं लिखी हुई होती है, उसके साथ मिलने वाले लीफलेट पर लिखी होती है। संलग्न पुस्तिका आप कह सकते हैं, जो इस प्रकार से कुछ दिखती है। वैसे इस लीफलेट को पढ़ता कौन है? खैर छोड़िए, हम विषाक्तता के लेवल के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला है Red label, जो कि सबसे ज्यादा घातक होता है। इसे दिखाने के लिए दो हड्डियों के क्रॉस पर कंकाल की खोपड़ी रखी जाती है, यानी कि ये इतना ज्यादा खतरनाक है, ये इस बात को प्रदर्शित करता है। इसकी लेथल डोज यानी घातक खुराक, जिसे खाने से जीव की हत्या हो जाए, वो है 1 मिलीग्राम से 50 मिलीग्राम प्रति किलोग्राम। यहाँ मैं आपको एक जरूरी बात बता देना चाहता हूँ कि ये जो मैं कह रहा हूँ मिलीग्राम प्रति किलोग्राम, वहां पर जो किलोग्राम है वो घातक खुराक खाने वाले जीव का बॉडी वेट है। अब इसे उदाहरण के लिए आप ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए मेरा बॉडी वेट 50 किलोग्राम है। अब 1 मिलीग्राम के हिसाब से अगर मैं 50 मिलीग्राम दवा जाने अनजाने निगल जाता हूं तो हमारे शरीर में इस दवा के लक्षण दिखने शुरू हो जाएंगे। वहीं अगर 50 मिलीग्राम के हिसाब से आकस्मिक रूप से या जाने अनजाने निगल जाते हैं तो हमारे में त्वरित लक्षण दिखेंगे और सही समय पर उपचार न हो पाने की स्थिति में हमारी मृत्यु भी हो सकती है।
Red label की दवाओं के दायरे में aluminium phosphide, zinc phosphide, monocrotophos, ethyl mercury, एसिटेट व इसी प्रकार की अन्य टॉक्सिक फार्मूले वाली दवाइयां आती हैं। दूसरा लेबल है Yellow label. ये भी बहुत ज्यादा घातक के दायरे में आता है। यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि मैंने Red label में कहा था ये अत्यंत घातक है और Yellow label में कह रहा हूं बहुत ज्यादा घातक है। अब इसे आपको हिंदी में समझने में अगर दिक्कत हो रही है तो आप अंग्रेजी में समझ लीजिए। Red label को कहेंगे एक्सट्रीमली टॉक्सिक और Yellow label को कहेंगे वेरी टॉक्सिक। अब आपको समझ में आ गया होगा। Yellow label के Symbol में भी Poison ही लिखा होता है। इसकी जो लेथल डोज है वो इक्यावन मिलीग्राम से 500 मिलीग्राम प्रति किलोग्राम होती है। इसके दायरे में मच्छर, मक्खी, खटमल, जुआ, किलनी, चमोकन, चुरदा, माहू, दीमक मारने की दवा, तना छेदक, इल्लियां मारने की दवाएं आती हैं, जिसमें आपको allthrin, pylethrine, deltamethrin, imidacloprid, chlorpyrifos, emamectinebenzoate, lambda cyhalothrin, fipronil, carbaryl, quinalphos, endosulfan व इसी श्रेणी के अन्य विषाक्त फार्मूले पाए जाते हैं। यहाँ मैं आपको एक बात और बता दूं कि endosulfan अपने देश के साथ साथ 80 से भी ज्यादा अन्य देशों में प्रतिबंधित है, यानी कि इसकी बिक्री पर रोक लगा हुआ है। साल 2011 के अप्रैल महीने में endosulfan के बिक्री पर वैश्विक लेवल पर प्रतिबंध लगाने की बातचीत हुई, जिसके बाद अपने देश में 13 मई 2011 से इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया, लेकिन ये प्रभावी रूप से लागू 2012 के मध्य में जाकर के हुआ। अपने ही देश के केरल राज्य में endosulfan के अतिरिक्त और भी कई Red label व Yellow label की दवाओं पर प्रतिबंध लगा हुआ है, जो कि जनता की मांग पर लगाया गया है। खैर, हम अगले लेबल Blue label की बात करते हैं। Blue label की दवाएं मध्यम विषाक्त होती हैं, इसलिए इस पर Poison की जगह पर Danger लिखा होता है। इसकी लेथल डोज 501 मिलीग्राम से 5000 मिलीग्राम प्रति किलोग्राम के हिसाब से होती है। इसके दायरे में कुछ खरपतवार नाशक दवाएं, कुछ कवक नाशक दवाएं, कुछ कीट पतंग नाशक दवाएं आती हैं, जिसमें आपको atrazine, tembotrione, bispyribac sodium, propineb, pretilachlor, butachlor, glyphosate, thiram, malathion व अन्य विषाक्त दवाएं मिल जाएंगी। इसके बाद है सबसे आखिरी लेबल Green label. ये सबसे कम विषाक्त होता है, इसीलिए इसके लेबल पर Danger या Poison की जगह पर सिर्फ Caution लिखा होता है, यानी कि आप इसका इस्तेमाल सावधानी के साथ कर सकते हैं। इसकी लेथल डोज 5000 मिलीग्राम प्रति किलोग्राम से ऊपर की होती है। वैसे इसकी कोई लिमिट ऊपर में तय नहीं है।
इसके दायरे में कुछ खरपतवार नाशक, कुछ कवकनाशक, कुछ कीट पतंग नाशक व कीटनाशक दवाएं आती हैं, जिसमें आपको pinoxaden, carphentazone, sulfosulfuron, metsulfuron, carbendazim, mancozeb, emamectinebenzoate, chlorantraniliprole, oxyfuran, mosquito repellent oil and liquid, इसके साथ साथ अन्य घरेलू उपयोग की दवाएं मिल जाएंगी। जो दवाएं जितनी ज्यादा घातक हैं उसके साथ उतनी ही ज्यादा सावधानी बरतने की जरूरत है। सभी लेवल की दवाएं बच्चों, पशु पक्षियों, जानवरों व फिर गुस्से लोगों, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, इनसे दूर रखने की जरूरत होती है। दवा आप उतनी ही खरीदें जितनी आपको जरूरत है। ज्यादा दवा की खरीदारी करना, उसे घर में रखना, ये सही नहीं है। आप खरीदारी तभी करें जब आपको जरूरत हो और जितनी जरूरत हो। जरूरत के अनुरूप खरीदें और उसका तुरंत प्रयोग कर लिया करें। आज की इसी जानकारी के साथ मैं चाहूंगा आपसे इजाजत। मिलता हूं आपको अगली वीडियो में और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, राम राम।
Subscribe and press the bell icon on the YouTube app to never miss an update.